ओके दोस्तों, तो साउथ अफ्रीका और ऑस्ट्रेलिया के बीच में first T twenty international match खेले जाने वाला है किंग्समीड डर्बन साउथ अफ्रीका में। टीम न्यूज की अगर मैं बात करूं ना दोस्तों, तो दोनों टीम से काफी बड़े-बड़े प्लेयर्स हैं जो कि इस मैच पे नहीं खेल रहे हैं। आप सभी लोगों को इसके बारे में पता होना चाहिए। साउथ अफ्रीका के टीम से दोस्तों आप लोगों को Kagiso Rabada, Anrich Nortje, Quinton de Kock और डेविड मिलर टीम पर खेलते हुए नहीं दिखेंगे, because इन सारे बड़े प्लेयर्स को ना ओडीआई मैच के लिए रेस्ट दिया गया है, क्योंकि आने वाले टाइम पे आप सभी लोगों को पता है वनडे इंटरनेशनल मैचेस के वर्ल्ड कप भी होने वाले हैं, इसीलिए इन सारे प्लेयर्स को साउथ अफ्रीका के टीम ने रेस्ट दिया है। वहीं बात करूं दोस्तों ऑस्ट्रेलिया टीम के न्यूज की, तो यहां पर आप लोगों को दोस्तों मिशेल स्टार्क इंजर्ड है, पैट क्यूमिंस भी इंजर्ड है, स्टीव स्मिथ और ग्लेन मैक्सवेल ये दोनों भी इंजर्ड है दोस्तों ऑस्ट्रेलिया की टीम से। तो दोनों टीमों के प्लेइंग 11 एग्जैक्टली क्या रहने वाली है आज के इस वीडियो को देखने के बाद आप लोगों को सब पता चल जाएगा। साथ ही साथ दोस्तों आप लोग अगर मेगा ग्रैंड लीग के लिए टीम बना रहे हो तो इस वीडियो को देखने के बाद टीम बनाना भी आप सभी लोगों को बहुत आसान रहेगा। चलिए दोस्तों इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले देख लेते हैं Kingsmead Durban South Africa venue जहां पर कि यह मैच खेले जाने वाला है। ओके दोस्तों, अगर बात करूं इस वेन्यू की तो 2015 में यहां पर साउथ अफ्रीका और न्यूजीलैंड के बीच में मैच हुआ था, ठीक है। उसके बाद दोस्तों साउथ अफ्रीका और ऑस्ट्रेलिया के बीच में यहां पर 2016 पे मैच हुआ था, क्लियर। बट जो रीसेंट मैच इस पिच पे खेला गया है दोस्तों वो खेला गया है 2020 पे। इस मैच पे क्या हुआ इस बात को ध्यान से देखो। इंग्लैंड की टीम ने दोस्तों यहां पर पहले बैटिंग किया, 204 रन बनाए दोस्तों यहां पर 7 विकेट के नुकसान पे। जो ये 7 विकेट गिरे इस पे 6 विकेट पेसर को मिले थे और स्पिन को सिर्फ 1 विकेट मिला था। जबकि सेकेंड इनिंग्स में दोस्तों साउथ अफ्रीका की टीम भी यहां पर 202 रन तक पहुंच गई थी, 204 रन बनाने थे, 202 रन तक पहुंच गई थी, 7 विकेट गिरे थे और ये सातों विकेट पेसर को मिले थे। तो अगर आप लोग इस वेन्यू के रीसेंट पिच रिकॉर्ड को देखोगे ना दोस्तों, तो यहां पर रन बनना तो आसान है, वैसे भी दोनों टीम काफी अच्छी टीम है तो रन तो बनेंगे दबा के। प्लस दोस्तों यहां पर देखा देखोगे तो मोस्टली विकेट किसे मिले हुए हैं, पेसर को विकेट मिला गया है, क्लियर। तो अगर आप लोग इस वेन्यू के पिच के रिकॉर्ड को देखते हुए टीम बनाते हो तो दोस्तों यहां पर बैट्समैन को अच्छा एडवांटेज है क्योंकि वेन्यू पे रन बनता है। सेकंड इंपॉर्टेंट बात दोस्तों, यहां पर पेसर को अच्छे खासे विकेट्स मिलते हैं, मोस्टली विकेट आप लोग देख रहे होंगे पेसर को ही मिले हैं, क्लियर है। अब दोस्तों देख लो दोनों टीमों की प्लेइंग 11 क्या रहने वाली है।
प्लेइंग 11 की अगर मैं बात करूं तो साउथ अफ्रीका की टीम पे दोस्तों रीजा हेंड्रिक्स और टेम्बा बावुमा आप लोगों को ओपन करते हुए दिखते हैं। फर्स्ट डाउन पोजीशन पे दोस्तों रेसी वेंदर दूसन खेलने आते हैं। उसके बाद दोस्तों आप लोगों को एडन मार्करम और ट्रिस्टन स्टब दिखेंगे। टीम के विकेट कीपर डोनोवन फरारी ये आप लोगों को दिखेंगे ट्रिस्टन स्टब के बाद। उसके बाद दोस्तों आप लोगों को मार्को जेंसन दिखेंगे। फिर बॉलिंग वाले सेक्शन पे टेब्रिस सामसी, लुंगी निगड़ी, केशव महाराज और सिसंदरा मंगला दिखेंगे। वहीं दोस्तों बात करूं ऑस्ट्रेलिया टीम की प्लेइंग 11 की, तो यहां पर आप लोगों को ट्रेविस हेड और मैथ्यू शॉर्ट ओपनिंग करते हुए दिखते हैं। फर्स्ट डाउन पोजीशन पे दोस्तों मिशेल मार्श दिखेंगे। उसके बाद आप लोगों को विकेट कीपिंग वाले सेक्शन से जोश इंग्लिश दिखेंगे। उसके बाद मार्कस स्टोइनिस दिखेंगे। उसके बाद टिम डेविड दिखेंगे। उसके बाद दोस्तों आप लोगों को यहां पर एरन हार्डी दिखेंगे और सीन अबट दिखेंगे। उसके बाद बॉलिंग वाले सेक्शन पे दोस्तों आप लोगों को एडम जैम्पा, नेथन एलिस और स्पेंसर जॉनसन दिखेंगे। स्पेंसर जॉनसन और एरन हार्डी को आप लोग इस प्लेइंग 11 पे नए प्लेयर्स देख रहे होंगे। कैसा है इनका रिकॉर्ड सब कुछ आप लोगों को बता दूंगा दोस्तों। वीडियो को बस आप लोगों ने शुरू से लेकर एंड तक पूरा देखना है। बाकी एक और इंपॉर्टेंट बात दोस्तों, अगर अभी तक आप लोगों ने ना एक शानदार ऐप के बारे में बता रहा हूं आप लोगों को, ट्रेडेक्स, इस ऐप को अगर आप लोगों ने डाउनलोड नहीं किया है ना तो सभी लोगों से रिक्वेस्ट है नीचे डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन पे जाकर इस ऐप को पक्का से डाउनलोड कर लेना। कुछ नहीं करना है दोस्तों, यहां पर आप लोगों ने सिर्फ यस और नो पे अपना ओपिनियन देना है। जैसे ये मैच खेले जाने वाला है साउथ अफ्रीका और ऑस्ट्रेलिया के बीच में, आपको क्या लगता है कि ऑस्ट्रेलिया इस मैच को जीतेगी? मुझे दोस्तों लगता है कि हाँ, ऑस्ट्रेलिया इस मैच को जीतेगी। इसीलिए मैंने क्या कर रखा है, मैंने यहां पर अगर आप लोग देखोगे तो मैंने यहां पर अपना यस साइड का ट्रेड ले रखा है। कुछ नहीं करना है आप लोगों ने, आप लोगों ने देखा है मैंने यस साइड का ट्रेड लिया है और अगर यहां पर मैं विन करता हूं तो इजीली मैं यहां पर आठ सौ बासठ रुपए विन कर सकता हूं, बिना कोई टीम बनाए, बिना किसी झंझट के। और अगर आप लोग हेड टू हेड रिकॉर्ड देखोगे ना तो इन दोनों टीमों के बीच में जो 23 मैच खेले गए हैं, इन 23 मैच में से दोस्तों 14 मैच आप लोगों के ऑस्ट्रेलिया ने विन किया है और यहां पर दोस्तों 8 मैच साउथ अफ्रीका ने विन किया है। और अगर आप लोग टीम भी देखोगे तो यहां पर ऑस्ट्रेलिया की टीम मुझे काफी मजबूत लग रही है, इसलिए मैंने जो अपना यस साइड का ट्रेड लिया है वो मैंने ऑस्ट्रेलिया के टीम के साथ लिया है। क्लियर है? बाकी एक और इंपॉर्टेंट बात दोस्तों, यहां पर अब आप लोग लिमिट नहीं हो कि सिर्फ क्रिकेट खेलना है दोस्तों। अगर आप लोगों को फाइनेंस की अच्छी नॉलेज है, अगर आप लोगों को पॉलिटिक्स की अच्छी नॉलेज है, अगर आप लोगों को डे टू डे इवेंट्स की अच्छी नॉलेज है, तब भी आप लोग यहां पर अपने ओपिनियन के जरिए बहुत सारा अच्छा पैसा कमा सकते हो। बाकी दोस्तों अगर आप लोग यहां पर मेरे दिए गए लिंक के थ्रू अगर आप लोग डाउनलोड करते हो ना तो इतना कुछ मिलने वाला है ना, सीधा सीधा आप लोगों को बताता हूं बहुत एडवांटेज होने वाला है। क्या एडवांटेज होगा, एक बात तो यहां देखो, अगर मेरे दिए गए लिंक के थ्रू ऐप को डाउनलोड करते हो तो आप लोगों को इंस्टेंट दस रुपए मिलेंगे फ्री के।
प्लस जब डाउनलोड कर रहे होंगे उस टाइम पर अगर आप लोग GET20 code को यूज कर लोगे तो आपके दस रुपए कितने हो जाएंगे, बीस रुपए हो जाएंगे। क्लियर? ये आप लोगों को डाउनलोड करते ही मिल जाएगा। सेकंड दोस्तों, अगर आप लोग डाउनलोड करने के बाद यहां पर अगर अपने वॉलेट पे सौ रुपए ऐड करते हो और अगर आप लोग इस कोड को यूज कर लेते हो फ्रीडम कोड को, तो आप लोगों को दोस्तों यहां पर दो, दो हजार रुपए का प्रमोशनल कैश बैलेंस भी मिलेगा। क्लियर? और दोस्तों और सुनो खास बात, अगर आप लोग यहां पर वर्चुअल इवेंट को ट्रेड करते हो ना, इस वाले वर्चुअल इवेंट को जैसे ही आप लोग डाउनलोड करोगे आप लोगों को दिख जाएगा वर्चुअल इवेंट दिखेगा 9.50 करोड़, देख रहे हो वैल्यू। कुछ नहीं करना है इस पे दोस्तों, आप लोगों ने 100 शेयर खरीदने हैं चार रुपए में। जैसे ही 100 शेयर खरीदोगे चार रुपए में, ऑटोमेटिकली अगर आप लोग वॉलेट पे जाओगे तो आप लोग उसे पांच रुपए में बेच सकते हो। सीधा सीधा सौ रुपए तो यही मिल गया आप लोगों को। सीधा दिमाग ही नहीं लगाना, सीधा ऐप को डाउनलोड करना है, वॉलेट पे सौ रुपए, दो सौ रुपए, हजार रुपए जितना डालना है डाल लीजिएगा और ये ट्रेड ले लीजिएगा। सीधा सौ रुपए का फायदा है, मतलब सीधा एक सौ बीस रुपए तो फ्री पे मिल रहे हैं आप लोगों को। क्लियर? तो सभी लोगों से रिक्वेस्ट है, नीचे डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन पे जाकर इस ऐप को पक्का से डाउनलोड कर लीजिएगा और अपने फ्रेंड लोगों के साथ भी शेयर कीजिएगा, क्योंकि अगर आप लोग अपने फ्रेंड के साथ शेयर करते हो तो वहां से भी आप लोगों को अच्छी खासी रेफरल इनकम हो सकती है। बाकी दोस्तों एक और इंपॉर्टेंट बात, अगर अभी तक आप लोगों ने टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन नहीं किया है तो आप सभी लोगों को पता है कि एशिया कप भी चल रहा है, तो अच्छी विनिंग चाहते हो तो टेलीग्राम ग्रुप नीचे डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन पे ही लिंक है, लिंक के थ्रू दोस्तों आप सभी लोग टेलीग्राम ग्रुप को पक्का से ज्वाइन कर लीजिएगा। चलिए दोस्तों अब वीडियो को स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले देख लेते हैं यहां पर ऑस्ट्रेलिया के टीम के प्लेयर के स्टैट्स को। विकेट कीपिंग वाले सेक्शन से दोस्तों आप लोगों को, सॉरी साउथ अफ्रीका के टीम से स्टार्ट करते हैं। साउथ अफ्रीका के टीम से दोस्तों आप लोगों को यहां पर डोनोवन फरारी दिखते हैं। रीसेंट परफॉर्मेंस देखोगे तो 24, 15, 8, 35 और 19 रन इन्होंने बनाए। बाकी टी ट्वेंटी डोमेस्टिक अगर देखोगे तो 38 मैच इन्होंने खेले हैं जिसपे 31 का इनका एवरेज है। बेस्ट स्कोर 82 का है और 50 तीन बार बना चुके हैं। फोर डाउन पोजीशन पे खेलने आएंगे, थोड़ा डाउन the line, थोड़ा दोस्तों नीचे खेलने आएंगे। और डोमेस्टिक करियर अगर आप लोग देखोगे तो डोमेस्टिक करियर ठीक ठाक है, उतना कुछ शानदार नहीं है, इसीलिए होपफुली डोनोवन फरारी को मैं अपनी टीम पर ड्रॉप करके चलूंगा। बाकी अगर आप लोग बैटिंग वाले सेक्शन को देखोगे तो बैटिंग वाले सेक्शन पे रीजा हेंड्रिक्स और टेम्बा बवूमा ओपन करते हैं। रीजा हेंड्रिक्स दोस्तों बहुत ही शानदार प्लेयर है। रीसेंट परफॉर्मेंस 74, 42 यहां फ्लॉप, उसके बाद 68, 83। क्लियर? 51 मैचेस पे 31 का एवरेज है। हेड टू हेड पांच मैच खेले हैं जिसपे 20 का एवरेज है। बाकी वेन्यू पे एक मैच खेला है, 42 का एवरेज है। But recent performance Reeza Hendricks का बहुत शानदार चल रहा है, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट प्लेयर है और मेरे हिसाब से एक मस्ट पिक प्लेयर रहेगा आप लोगों के लिए। टेम्बा बवुमा की अगर मैं बात करूं तो ज्यादा कुछ खास रिकॉर्ड है नहीं दोस्तों, रिसेंट फॉर्म भी खराब है, दो रन दो रन दस रन छत्तीस रन बीस रन, कम ही टाइम देखा है टेम्बा बवुमा को मैंने स्कोर करते हुए। यहीं पर देख लो 33 मैचेस खेल चुका है एज अ ओपनर, बट सिर्फ एक ही बार 50 रन की पारी आई है। क्लियर? ये क्या बताता है? ये बताता है कि कंसिस्टेंसी नहीं है। सिर्फ 33 मैच पे एक बार इंपैक्टफुल पारी आई है। क्लियर? इसीलिए दोस्तों मैं टेम्बा बवुमा को ड्रॉप करके चलूंगा। बाकी और बैटिंग वाले सेक्शन से अगर आप लोग देखोगे तो यहां पर आप लोगों को रेसी वेंदर रेसी वेंदर दुसेन दिखते हैं। रेसी वेंदर दुसेन की अगर मैं बात करूं तो एक रन, बीस रन, दस रन, चार रन, मतलब रीसेंट परफॉर्मेंस रेसी वेंदर दुसेन का अच्छा नहीं है, बट एक पंट प्लेयर है, इस बात को ध्यान रखिएगा। फर्स्ट डाउन पोजीशन पे खेलने आएगा, सिलेक्शन परसेंटेज थोड़ा सा कम ही दिखेगा, बहुत बहुत ही इंपॉर्टेंट प्लेयर है दोस्तों। रीसेंट फॉर्म के हिसाब से अगर टीम बनाते हो तो आप लोग ड्रॉप कर सकते हो क्योंकि रीसेंट फॉर्म अच्छा नहीं है, बट अगर आप लोग स्टैट्स के हिसाब से टीम बनाते हो तो यहां देखो इकतालीस मैच पे छत्तीस का एवरेज है और यहां देखो पचास सात बार बना चुका है, मतलब कंसिस्टेंसी है। बाकी हेड टू हेड चार मैच में सत्रह का इनका एवरेज है, सैंतीस इनका बेस्ट स्कोर है। बाकी वेन्यू पे एक मैच खेला है जिसपे इन्होंने तैंतालीस रन बनाए। वही बात करूं दोस्तों एडल मार्करम की, तो एडल मार्करम इंपॉर्टेंट प्लेयर रहने वाला है, बॉलिंग भी कर सकता है, बट यहां पर किंग्समेड डर्बन के पिच पे पेसर को ही एडवांटेज रहता है, तो शायद बॉलिंग करे ना करे वो डाउटफुल है। बट यहां देखो बैटिंग पे 20 run, 17 run, 14 run, 38 run, 35 run, चौंतीस मैच पे दोस्तों 40 का एवरेज है, कंसिस्टेंसी दिखाता है, 50 नौ बार बना चुका है। टेम्बा बावुमा ने 33 मैच पे एक बार बनाया था और एडल मार्करम ने 34 मैच पे 9 बार बना चुका है। तो कंसिस्टेंसी कहां दिख रही है? एडल मार्करम पे दिख रही है। तो एडल मार्करम इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेगा आप लोगों के लिए। रेसी वेंदर सेन आप लोगों के लिए एक पंट पिक रह सकता है, इस बात को ध्यान रखिएगा। बाकी दोस्तों अगर आप लोग देखोगे यहां पर आप लोगों को ट्रिस्टन स्टब भी दिखेंगे बैटिंग वाले सेक्शन पे, थर्ड डाउन पोजीशन पे खेलने आते हैं। इनकी भी कंसिस्टेंसी कुछ ज्यादा नहीं है, तेईस फिर बैटिंग नहीं है, फिर सात छह अठारह, बाकी तेरह मैच पे इक्कीस का ही एवरेज है, ज्यादा कुछ खास नहीं है। ट्रिस्टन स्टब को मैं ड्रॉप करके चलूंगा। बाकी बात करूं दोस्तों ऑलराउंडर वाले सेक्शन पे, ऑलराउंडर वाले सेक्शन पे आप लोगों को मार्को जेंसन दिखेंगे, ये अच्छी बॉलिंग करता है दोस्तों, आप लोगों ने इन्हें आईपीएल में भी खेलते हुए देखा होगा। मार्को जेंसन अच्छी बॉलिंग करते हैं, यहां देखो बारह रन और एक विकेट, यहां देखो तीन विकेट, इनिशियली विकेट निकाल लेते हैं और बैटिंग पे भी अच्छा खासा कर सकते हैं, इस बात को ध्यान रखिएगा। दो ही मैच खेले हैं इंटरनेशनल, बट अगर आप लोग इनका डोमेस्टिक रिकॉर्ड देखोगे ना तो अच्छा डोमेस्टिक रिकॉर्ड है दोस्तों, इस बात को आप सभी लोग ध्यान रखिएगा। दो मैच खेले हैं, बारह का एवरेज है, बट चार विकेट है, इंपॉर्टेंट बॉलर रह सकते हैं दोस्तों, इनिशियली आप लोगों को बॉलिंग करते हुए दिखेंगे टीम के लिए। बाकी दोस्तों अब आ जाओ अपने बॉलिंग वाले सेक्शन पे।
बॉलिंग वाले सेक्शन पे दोस्तों आप लोगों को तबरेज़ शामसी दिखेंगे। दो यहां पर स्पिन को उतना एडवांटेज नहीं है, आप लोगों ने देखा ही है। हाँ, टीम पे आप लोगों को दो स्पिनर दिखेंगे, एक साउथ अफ्रीका के टीम पे भी दिखेंगे, एक ऑस्ट्रेलिया के टीम पे भी दिखेंगे। दोनों ओपनर्स को तो लेने की जरूरत नहीं है, दोनों स्पिनर को सॉरी, यहां पर आप लोग एक स्पिनर को पक्का से ट्राई कर सकते हो। डिफरेंशियली ट्राई कीजिएगा, कैसे ट्राई करना है वो मैं आप लोगों को अभी टीम बनाते वक्त बताऊंगा। बाकी तबरेज़ शामसी का अगर आप लोग रिसेंट परफॉर्मेंस देखोगे तो यहां देखो जीरो विकेट, फिर तीन विकेट, एक विकेट, एक विकेट, जीरो विकेट, बाकी 61 मैचेस पे 74 विकेट्स ले चुका है। बॉलर शानदार है दोस्तों। हेड टू हेड देखोगे तो पांच मैच पे पांच विकेट है, वेन्यू पे एक मैच खेला है जिसपे एक ही विकेट निकाला है। क्लियर, मैंने बोला था ना वेन्यू पे स्पिन को उतना एडवांटेज नहीं है, इसीलिए वेन्यू पे ज्यादा विकेट तबरेज़ शामसी के पास नहीं है। बाकी लुंगी निगड़ी की अगर मैं बात करूं तो लुंगी एनगिडी को अगर आप लोग देखोगे तो यहां दो विकेट, फिर चार विकेट, फिर एक विकेट, फिर जीरो विकेट और फिर दो विकेट। ओपन और डेथ पे बॉलिंग डालेगा, डेथ पे अच्छी स्लो बॉल डालता है दोस्तों, विकेट उसे मिल जाते हैं। ठीक है, इस बात को ध्यान रखिएगा। यहां देखो स्टैट्स ही बताता है, सैंतीस मैच में दोस्तों साठ विकेट है, वेन्यू पे भी एक मैच में तीन विकेट है, हेड टू हेड भी चार मैच पे सात विकेट है, इसीलिए लुंगी एनगिडी आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट बॉलर रहने वाला है। बाकी बात करूं दोस्तों यहां पर और बॉलर्स की, तो यहां पर देखो केशव महाराज दिखेंगे आप लोगों को, दो विकेट, जीरो विकेट, एक विकेट, जीरो विकेट, दो विकेट, इतना कुछ एडवांटेज नहीं रहेगा केशव महाराज को। यहाँ पे 25 मैच में 22 विकेट है, मैं ड्रॉप करके ही चलूंगा। सिसंदा मंगला, ये दोस्तों विकेट टेकर बॉलर है, इस बात को ध्यान रखिएगा। ये भी एनगिडी के साथ डेथ पे बॉलिंग करने आएगा, इस बात को ध्यान रखिएगा। एक विकेट, जीरो विकेट, दो विकेट, तीन विकेट, जीरो विकेट, क्लियर। बाकी यहां देखोगे तो छह मैच में छह विकेट है। अगर साउथ अफ्रीका की टीम फर्स्ट इनिंग्स में बॉलिंग करने आती है तो एक इंपॉर्टेंट पिक रह सकता है, इस बात को ध्यान रखिएगा। सिलेक्शन परसेंटेज लो दिखेगा बट प्लेयर इंपॉर्टेंट है। ओके, अब आ जाओ दोस्तों अपने ऑस्ट्रेलिया लाइनअप पे। ऑस्ट्रेलिया लाइनअप पे दोस्तों विकेट कीपिंग वाले सेक्शन पे आप लोगों को जोश इंग्लिश दिखेगा। ठीक है, इंपॉर्टेंट प्लेयर है दोस्तों। यहां देखो 23 रन, 24 रन, 0 रन, 17 रन, 24 रन। बाकी टी ट्वेंटी इंटरनेशनल पे 9 मैचेस पे 27 का एवरेज है, 48 इनका बेस्ट स्कोर है। सेकंड डाउन पोजीशन पे खेलने आता है, वही एक एडवांटेज है जोश इंग्लिश के साथ, क्लियर, जो कि आपके डोनोवन फरारी के पास नहीं है, जो कि आप लोगों को साउथ अफ्रीका के टीम के विकेट कीपर है। तो विकेट कीपिंग वाले सेक्शन से जोश इंग्लिश एक ज्यादा इंपॉर्टेंट पिक है और मैं अपने टीम पर जोश इंग्लिश को ही लेकर चलूंगा विकेट कीपिंग वाले सेक्शन पे। बैटिंग वाले सेक्शन की अगर मैं बात करूं तो यहां पर आप लोगों को ट्रेविस हेड दिखेंगे और टिम डेविड दिखेंगे। ट्रेविस हेड को अगर आप लोग देखोगे तो यहां सात रन, फिर 48 रन, 19 रन, 26 रन, बाकी 17 मैच में 26 का इनका एवरेज है, 48 ही इनका बेस्ट स्कोर है, ज्यादा कुछ खास नहीं कर पाए हैं। ठीक है, सिलेक्शन परसेंटेज हाई दिखेगा दोस्तों, अगर सिलेक्शन परसेंटेज के बेसिस पे टीम बनाना है तो पिक कर सकते हो, और स्टैट्स के हिसाब से बनाना है तो ड्रॉप किया जा सकता है। बाकी टिम डेविड दोस्तों डाउन the line काफी नीचे खेलने आएंगे, एज अ फिनिशर ही खेलेंगे टीम के लिए। 25 मैच में 37 का एवरेज है, 92 not out best score है। बाकी वही बात है, डाउन the line काफी नीचे खेलने आते हैं। हाँ, अगर टॉप ऑर्डर के बैट्समैन को अगर आप लोग नहीं लेते हो, से आपने फर्स्ट सेकंड थर्ड पोजीशन को नहीं लिया है, तो उस केस में आप लोगों के लिए मेगा ग्रैंड लीग के लिए एक इंपॉर्टेंट पिक बन सकते हैं। बाकी दोस्तों ऑलराउंडर वाले सेक्शन पे आप लोगों को काफी प्लेयर दिखेंगे। देखो आप लोगों को यहां पर मैथ्यू शॉर्ट दिखेंगे, ओपनिंग पे आएंगे, बॉलिंग करेंगे, बट यहां पर मैंने आप लोगों को बताया बॉलर्स को उतना एडवांटेज नहीं है। सिलेक्शन परसेंटेज काफी हाई दिखेगा, लोग इन्हें सीवीसी भी लेकर आए होंगे, आप लोग इन्हें सीवीसी मत रखिएगा, क्लियर? सीवीसी रखने की जरूरत नहीं है क्योंकि स्पिन को उतना एडवांटेज नहीं है। यहां पर बैटिंग पे देखो तो कुछ खास नहीं किया है, इक्यासी मैच डोमेस्टिक खेले हैं जिसपे तेईस का ही इनका एवरेज है और चौबीस ही विकेट है यहां पर, इस बात को ध्यान रखिएगा। इतने सक्सेसफुल है नहीं, लीग मैचेस पे अच्छा करते हैं बट इंटरनेशनल मैचेस पे मुझे नहीं लगता है कि कुछ खास परफॉर्म कर पाएंगे। बाकी मिशेल मार्श एक इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेंगे दोस्तों, इस बात को ध्यान रखिएगा। बैटिंग बॉलिंग दोनों से ये अच्छा कर सकते हैं, इस बात को आप सभी लोग ध्यान रखिएगा। क्लियर? फर्स्ट डाउन पोजीशन पे खेलने आते हैं, 46 मैचेस पे 29 का इनका एवरेज है, एक मस्ट पिक प्लेयर रहेंगे टीम पर, आप लोग लेकर ही चलिएगा मिशेल मार्श को। मैथ्यू शॉर्ट को ड्रॉप कर सकते हो अगर आप लोग रिस्क लेना चाहते हो। मेगा ग्रैंड लीग पे जैसे बड़े प्लेयर आप लोगों को ड्रॉप करने हो ना, तो ट्रेविस हेड हो गया वो बड़ा प्लेयर, मैथ्यू शॉर्ट्स हो गए, ऐसे बड़े प्लेयर को ड्रॉप करके आप लोग रिस्क ले सकते हो मेगा ग्रैंड लीग के लिए, इस बात को ध्यान रखिएगा। बाकी आप लोगों को ऑलराउंडर वाले सेक्शन पे मार्कस स्टोइनिस दिखेंगे, ये एक इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे। और मार्कस स्टोइनिस दोस्तों कैप्टन वाइस कैप्टन के भी एक अच्छे कंटेंडर रहेंगे। क्यों? क्योंकि यहां पर इस वेन्यू पे पेसर को एडवांटेज है, पहली बात। दूसरी बात दोस्तों, आप लोगों को ये अच्छी बैटिंग कर लेते हैं, यहां देख लो 59 रन, 35 रन, 25 रन। अब पेसर को यहां पर एडवांटेज है तो विकेट्स भी निकाल सकते हैं, अगर दो विकेट भी निकाल दिए और यहां पर अगर सपोज करो 40 रन भी बना देते हैं तो कैप्टन के एक अच्छे कंटेंडर रहेंगे। मस्ट पिक बैट्समैन है, टीम पर लेकर ही चलना है। बाकी बात करूं दोस्तों एरन हार्डी की, तो एरन हार्डी प्लेयर तो अच्छा है, देखो 46 मैच में 26 का उसका एवरेज है और 21 विकेट है। यहां पर डेब्यू करने वाला है टीम के लिए, देख लीजिएगा। मेगा ग्रैंड लीग पे ट्राई करना है तो किया जा सकता है। स्मॉल लीग पे सिलेक्शन परसेंटेज लो होगा, आप लोग अगर फोर्थ स्पॉट तक खेल रहे हो और ऑस्ट्रेलिया की टीम फर्स्ट इनिंग्स में बैटिंग करने आती है तो आप लोग एरन हार्डी को भी ट्राई कर सकते हो। सेफ साइड पे जाना है तो एरन हार्डी को ड्रॉप किया जा सकता है। बाकी ऑलराउंडर वाले सेक्शन पे दोस्तों आप लोगों को सीन अबट दिखेंगे, ओपन और डेथ पे आप लोगों को बॉलिंग करते हुए दिखेंगे।
नौ मैच खेले हैं, आठ का एवरेज है और सिर्फ पांच विकेट है। बट दोस्तों ध्यान रखिएगा, सीन अबट जब डोमेस्टिक मैचेस खेलते हैं ना बहुत विकेट निकालते हैं। इंटरनेशनल मैचेस में ना अभी तक इनका सिक्का चला नहीं है, बट एक बहुत ही जानदार बॉलर है दोस्तों, ध्यान रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट पिक रहते हैं। सिलेक्शन परसेंटेज लो हो या हाई हो, आप लोगों ने सीन अबट को टीम पर लेकर ही चलिएगा। क्लियर है, बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर है। बाकी अब आ जाओ दोस्तों बॉलिंग बॉलिंग वाले सेक्शन पे। बॉलिंग वाले सेक्शन पे Adam Zampa must pick spinner रहेगा दोस्तों, अच्छी स्पिन से विकेट निकाल ही लेता है, बहुत ही स्मार्ट बॉलर है, विकेट निकाल लेता है। देखो 72 मैचेस पे 82 विकेट्स है, हेड टू हेड 6 मैच में 7 विकेट है, वेन्यू पे एक मैच में 0 विकेट है, क्योंकि वेन्यू पे मैंने आप लोगों को बताया है कि स्पिनर को उतना एडवांटेज नहीं है। तो तीन स्पिनर है बेसिकली यहां पर हम लोगों के पास, एक तबरेज शामसी है, ठीक है, एक केशव महाराज है और एक हम लोगों के पास यहाँ पर एडम जैम्पा है। तो ये तीन स्पिनर है ना दोस्तों हम लोगों के पास, ये तीन स्पिनर है। आप लोग इन तीन स्पिनर में से सिर्फ एक स्पिनर को लेकर चलिएगा और मेरे हिसाब से एडम जैम्पा सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा। क्लियर। सेकंड इंपॉर्टेंट पूछोगे तो आप लोगों के लिए तबरेज शामसी और थर्ड नंबर पे केशव महाराज। क्लियर, ये प्रायोरिटी है स्पिनर की मेरी। बाकी नेथन एलिस मस्ट पिक है, यहां देखो विकेट देखो जरा, तीन विकेट, दो विकेट, चार विकेट, तीन विकेट, तीन विकेट, तबाही है दोस्तों। पांच मैच पे पंद्रह विकेट, और क्या चाहिए। एवरेज विकेट क्या है, तीन विकेट हर मैच में निकाल रहा है। क्लियर, रिसेंट फॉर्म जबरदस्त है, मस्ट पिक बॉलर है, इस बात को ध्यान रखिएगा। बाकी दोस्तों आप लोगों को यहां पर एक नया बॉलर भी डेब्यू करता हुआ दिखेगा। अगर बिग बैश आप लोगों ने देखा होगा तो स्पेंसर जॉनसन, यहां की पिच में क्योंकि पेसर को एडवांटेज है और स्पेंसर जॉनसन ना अच्छी स्पीड से बॉलिंग निकालता है, ठीक है, 140 150 तक निकाल लेता है और अच्छे हाइट से बॉल को निकालता है, इसीलिए यहां पर टीम ने इन्हें मौका दिया है। तो हो सकता है कि इस मैच का एक पंट प्लेयर बनकर निकले, इस बात को ध्यान रखिएगा। क्यों? क्योंकि कोच का भी ऐसा ही मानना है कि स्पेंसर जॉनसन को यहां पर इस वेन्यू पे अच्छे खासे विकेट्स मिल सकते हैं। क्लियर। बाकी अभी के टाइम पे दोस्तों जो मेरी टीम है वो टीम कुछ इस तरह से है। यहां देखो मेरे पास जोश इंग्लिश है, बाकी मेरे पास एडन मार्करम, रीजा हेंड्रिक्स और ट्रेविस हेड है। ट्रेविस हेड दोस्तों ऑप्शनल है क्योंकि ओल्ड फॉर्मेट के हिसाब से यहां पर टीम मैंने बनाया है, इसीलिए यहां पर मैंने ट्रेविस हेड को रखा है। क्लियर। बाकी यहां पर मेरे पास मिचेल मार्श है, मार्कस स्टोइनिस है, मार्को जेंसन है और सीन अबट है। बाकी यहां पर मेरे पास एडम जैम्पा, सिसंदा मंगला और नेथन एलिस है अभी के टाइम पे। बट ट्रेविस हेड को हटाकर आप लोग यहां से ट्रेविस हेड को हटाकर आप लोग इजिली आप लोगों ने क्या करना है, यहां पर लुंगी एनगिडी को ट्राई करना है। क्लियर, लुंगी एनगिडी को ट्राई कीजिएगा यहां पर, ट्रेविस हेड को आप लोग यहां से हटा सकते हो, इस बात को ध्यान रखिएगा। और ये मेरी टीम रहेगी अभी के टाइम पे। कैप्टन कौन रहेगा दोस्तों इस टीम पे? कैप्टन का कंटेंट है, मुझे ऐसा लगता है कि मिशेल मार्श और मार्कस स्टोइनिस में से कोई एक बंदा यहां पर कैप्टन बनकर निकलेगा।
क्लियर? कोई एक यहां पर कैप्टन बन के निकलेगा। वाइस कैप्टन का कंटेंट है दोस्तों, मेरे लिए रीजा हेंड्रिक्स रह सकता है, मेरे लिए नेथन एलिस रह सकता है, या स्टार्ट्स को देखते हुए लुंगी एनगिडी रह सकते हैं। ये तीन मेरे वाइस कैप्टन के कंटेंडर है और कैप्टन के कंटेंडर मिशेल मार्श और मार्कस स्टोइनिस रहेंगे मेरे लिए। क्लियर है? सब कुछ समझ में आ गया? ओके। बाकी एक और इंपॉर्टेंट बात, मैंने जैसे कि आप लोगों को बताया था, ट्रेडेक्स ऐप पर दोस्तों आप लोगों ने सिर्फ यस और नो करना है। नीचे डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन पे ही लिंक है, लिंक के थ्रू ऐप को डाउनलोड कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ लिंक को शेयर भी कर दीजिएगा। क्यों? क्योंकि अगर आप लोग लिंक को शेयर करते हो ना तो यहां पर आप लोग और भी रेफरल पे कमा सकते हो। क्लियर? तो सभी लोगों से रिक्वेस्ट है, ऐप को डाउनलोड भी कीजिएगा और लिंक को शेयर भी कीजिएगा अपने सारे फ्रेंड्स के साथ, क्योंकि यहां पर दोस्तों आप लोग सिर्फ ओपिनियन देकर अच्छा खासा पैसा बना सकते हो। बाकी एक और इंपॉर्टेंट बात दोस्तों, इस खेल में आदत लगना और आर्थिक जोखिम संभव है, तो आप सभी लोग जिम्मेदारी से खेलें। धन्यवाद दोस्तों।